हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टु सारीका स्कुकिंग डायरी, मैं हूँ सारीका और आज मैं बनाने वाली हूँ बनाना फ्राई बनाना फ्राई बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं चार कच्चे केले, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, धनिया जीरा पाउडर, नमक, चावल काटा, निम्बु कारस, कुकिंग ओल, और अधक लसुन की पेस्ट सबसे पहले हमें केलो से छिलका निकाल लेना है यहाँ पर मैंने सारे केलो से छिलका निकाल लिया है अब हमें इन सारे केलो के लंबे स्लाइस बना लेना है ये देखी इस तरह से बनाना को कट करके हम medium size के लंभे slice बना लेते हैं यहाँ पर सारी slice ready हो चुकी है तो अब इन्हें हम इस बाउल में ले लेते हैं अब हम हमी इन सारी slice को marinate करना है तो इसमें हम सारे ingredients डाल लेते हैं सबसे पहले डालेंगे एक चमच लाली मिर्श पाउडर, एक चोथाई चमच हल्दी, आदा चमच धनिया जीरा पाउडर, नमक स्वात के अनुसार, चार चमच निम्बु करस, उसके बाद डालेंगे आदा चमच, अद्रक और लसुन की पेस्ट, हमने इसमें सारे मसाले डाल लिये हैं, तो अब इससे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जिससे सारी स्लाइस को अच्छे से मसाले लग जाए, तो अब हम इससे 15-20 मिनिट के लिए रेष्ट होने देते हैं, वीस मिनिट हो चुकी है और हमारे बनाना स्लाइस मैरिनेट हो चुके हैं, तब इससे हम फ्राइ कर लेते हैं, तो इसके लिए गैस पर तवे को मीडियम आच पर गरम करने रख देती हूँ, तवा गरम हो चुक चावल काटा लिया है उसे इस प्लेट में ले लेती हूं अब तवे पर दो से तीन चमर तेल डाल कर फेला लेते हैं अब बारी है बनाना स्लाइस को फ्राइ करने के लिए तवे पर रखने की तो यहाँ पर जो हमने ये चावल का आटा लिया है उससे स्लाइस को कोट करके तवे पर रखते जाना है स्लाइस पर लगा हुआ एक्स्ट्रा आटा निकालने के लिए स्लाइस को हलके से जटक दे इसी तरह हमें सारी स्लाइस को तवे पर रखते जाना है एक ही समय पर ज्यादा स्लाइस ना रखे थोड़ी दूर दूर जितनी स्लाइस तवे पर रह सके उतनी रखे अब स्लाइस के उपर से थोड़ा तेल घुमा लेते हैं गैस की आज को धीमे से थोड़ा ज्यादा रख कर बनानों को फ्राइ होने देना है जब तक कि एक तरप से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तीन से चार मिनिट के बाद स्लाइस को पलट के देख ले अगर वो गोल्डन ब्राउन दिखाई दे तो उसे पलट दे यहाँ पर स्लाइस गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब सारी स्लाइस को पलट देते हैं पलेटनी के बाद फिर से थोड़ा तेल स्लाइस पर से घुमा लेते हैं और दुसरी तरफ से भी 2-3 मिनिट के लिए फ्राई होने देते हैं तीन मिनिट के बाद दुसरी तरप से भी स्लाइस प्राई हो चुके हैं, तो अब हम इस सारी बनाने स्लाइस को एक प्लेट में पेपर नेपकिन रखकर निकाल लेते हैं अब बाकी सारी स्लाइस को भी हम इसी तरप प्राई कर लेंगे हमारे बनाना फ्राईर रेडी हो चुके हैं, तो अब इसे हम सर्विंग बावल में ले लेते हैं आप भी बनाना फ्राईर ज़रू ट्राई करें और आपकी कमेंट्स नीचे कमेंट्स बोक्स में ज़रूर दे उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी अगर लगी हो तो रेसिपी वीडियो के इचे लाइक का बटन प्रेस करना ना भूले और मेरी चेनल को ज़रू ज़रू सब्सक्राईब करें धन्यवाद फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई और गुड़ दे